नमस्कार, मैं हूं त्रिशला और आप देख रहे हैं prime tv. आइए रुख करते हैं Uttarakhand की कुछ अहम खबरों की ओर। खबर सुल्तानपुर से है, जहां पर बाजपुर विधानसभा के कांग्रेस के प्रत्याशी यशपाल आर्य ने नुक्कड़ सभाएं की हैं। वोट की अपील के दौरान कांग्रेस कार्यकर्ताओं के उत्साह के साथ साथ यशपाल आर्य जिंदाबाद के नारे लगाए हैं। जैसे जैसे चुनाव की तारीख नजदीक आती जा रही है, ऐसे ही सभी पार्टियां प्रत्याशी चुनाव में जान फूंक रहे हैं। यशपाल आर्य भी लगातार बाजपुर विधानसभा में प्रचार कर रहे हैं। कांग्रेस प्रत्याशी यशपाल आर्य को हर वर्ग का सहयोग मिल रहा है।
देखिए, कोई चुनौती नहीं है। अगर आप कहना चाहते हैं तो बाजपुर ही क्यों, ये उनसे पूछना चाहिए। बाजपुर की महान जनता वोट डालती है बाजपुर में और मिलने जाना पड़ता है हल्द्वानी, ये बड़े कष्ट की बात है। हल्द्वानी क्यों नहीं? हल्द्वानी की सीट खाली थी, क्यों नहीं लड़े? क्योंकि वो नाम के विकास पुरुष हैं। कभी भी अनुसूचित जाति सीट के अलावा वह अपने आप को स्थापित नहीं कर पाए, सिद्ध नहीं कर पाए। विकास पुरुष की परिभाषा ये नहीं है कि जहां भी आरक्षित सीट हुई वहां पे उठ के चले गए और वहां पे एक अनुसूचित जाति समाज के दलित का हक मार दिया। कोई चुनौती नहीं है। बाजपुर की महान जनता ये तय करेगी कि यहाँ पे आने वाला विधायक कौन होगा। जो जनता का नहीं है, जो अपने दल का सगा नहीं है, वो जनता का भी कभी सगा नहीं हो सकता।
सुल्तानपुर में भारतीय जनता पार्टी के बाजपुर विधानसभा क्षेत्र के प्रत्याशी राजेश कुमार ने चुनावी कार्यकाल कार्यालय का फीता काटकर उद्घाटन किया। इस दौरान भाजपा प्रत्याशी ने कहा है कि बाजपुर की जनता मेरे साथ साथ है। इस बार बाजपुर जनता दल बदलू को हल्द्वानी भेज देगी। सुल्तानपुर पट्टी पहुंचने पर कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किए। राजेश कुमार को हर वर्ग का सहयोग मिला है। वहीं भाजपा कार्यकर्ताओं ने राजेश कुमार के साथ डोर टू डोर जनसंपर्क किया है। देहरादून के दौरे पर कांग्रेस राष्ट्रीय महासचिव priyanka gandhi इलाके में पहुंची। यहां priyanka gandhi ने एक सभा को संबोधित किया। इसी बीच प्रियंका ने घोषणा पत्र भी जारी किया। priyanka gandhi ने अपने संबोधन में कहा कि डबल इंजन की सरकार का इंजन ही ठप हो गया है। पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों में ज, से जनता परेशान है। Uttarakhand में बदहाल स्वास्थ्य सेवाओं से जनता परेशान है। बेरोजगारी से युवा परेशान है, लेकिन बीजेपी से यह बात नहीं करती। Uttarakhand में बकाया गन्ने का भुगतान भी नहीं हुआ है। कलियर में विधानसभा पिरान कलियर के क्षेत्र पाडली गुज्जर में कांग्रेस प्रत्याशी हाजी फुरकान अहमद को भारी समर्थन मिल रहा है। वहीं कलियर सीट कांग्रेस के पाले में नजर आ रही है। वहीं जनता ने विधायक फुरकान अहमद को भारी मतों से जीत दिलाने का वादा किया है। कांग्रेस प्रत्याशी फुरकान अहमद ने पाडली गुज्जर में डोर टू डोर जाकर कांग्रेस के समर्थक समर्थन में वोट देने की अपील की है।
भाई सरकार तो कांग्रेस की आओगी, ऊपर वाले ने चाहा तो।
क्यों लाना चाहते?
भाई भाजपा से तंग है लोग, आप सबको पता है। और आपका एक माध्यम ऐसा है जो बड़े चैनल है वो तो दिखाते नहीं, लेकिन ये जो छोटे चैनल आपके, हम इनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। और ये भाजपा के ही सब चट्टे बट्टे हैं आपको छोड़ के। तो भाजपा से लोग तंग हैं, बच्चे बेरोजगार हैं, पढ़ पढ़ लिखने के बाद भी सब घूम रहे हैं, इसलिए कांग्रेस की सरकार आएगी।
हमने मंदिर में काम किया तो हमने मस्जिद में भी काम किया, क्योंकि हमारी जो पार्टी है सब सब समाज की पार्टी है, सबको साथ लेकर चलती है। आज वो आज उसी के सहयोग से जो हमने विकास किया उसके बलबूते आज हर समाज हमारे साथ है। आज इमली खेड़ा में हमारे जो पाल समाज जो कट्टर बी जे पी का उठाया करता था, ऐसी समाज, उन्होंने भी आज काफ़ी समर्थन दिया। और आज पार्ली में, पार्ली गुज्जर में हमारे ताली प्रधान ने समर्थन किया। मैं इन सब का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ।
हरिद्वार में ज्वालापुर विधानसभा से बी जे पी प्रत्याशी सुरेश राठौर के समर्थन में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी बुगवाला हेलीकॉप्टर से स्टेडियम पहुंचे हुए हैं। वहां उन्होंने तय समय के अनुसार ज्वालापुर विधानसभा के गांव बुगवाला और बुधवार शहीद में जनसंपर्क किया। इस दौरान उन्होंने जनता को संबोधित करते हुए कहा कि कि हमारी सरकार सभी वर्गों के लिए बेहतर काम कर रही है।
इस बार हमारी पिछली बार की तुलना में और बड़ी जीत होने जा रही है। यहाँ कमल खिलने जा रहा है और पूरे Uttarakhand के अंदर जो हमने नारा दिया है अब की बार साठ पार, ये Uttarakhand की जनता, ज्वालापुर विधानसभा की जनता अपने आशीर्वाद से इस नारे को पूरा करेगी। हमने जितने भी फैसले लिए हैं, सबके शासनादेश निकाले हैं, सब पर काम शुरू हो गया है। आगे की भविष्य की भी हमने योजना बना दी है कि आने वाले समय में जब हमारा राज्य पच्चीस साल का होगा तो हम हिंदुस्तान के श्रेष्ठ राज्य होंगे। हिंदुस्तान के सर्वश्रेष्ठ राज्यों में से एक राज्य हमारा राज्य होगा, नंबर वन हमारा राज्य होगा।
हम तो निरंतर आगे बढ़ने की कला हमारी माननीय मुख्यमंत्री में है, यशस्वी युवा मुख्यमंत्री में। वो हमने जो काम शुरू किए थे उनको तेज गति से रफ्तार मिल जाएगी, आगे बढ़ेंगे, विकास की गति और तेज हो जाएगी। जो विपक्षी लोग हैं उनके मुंह पे और कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लग जाएगा।
गढ़वाल में विधानसभा सामान्य निर्वाचन दो हज़ार बाईस को सफल संपादन के लिए सामान्य प्रेक्षक डॉक्टर पार्थ सारथी मिश्रा ने श्रीनगर विधानसभा के अंतर्गत पोलिंग बूथों का निरीक्षण किया। प्रेक्षक ने निरीक्षण के दौरान मतदान केंद्र राजकीय प्राथमिक विद्यालय खिरसू से की है। उन्होंने श्रीनगर विधानसभा की आर ओ अजयवीर सिंह को निर्देशित करते हुए कहा है कि समस्त पोलिंग बूथों में समुचित व्यवस्था करना सुनिश्चित करें, जिससे मतदाताओं को परेशानियों का सामना न करना पड़े।
लश्कर में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर सभी प्रत्याशी पूरे ताकत के साथ इस समय जनता के द्वार पहुंच रहे हैं। वोट पक्के करने के लिए सभी लगे हुए हैं। जहां खानपुर विधानसभा पर त्रिकोणीय मुकाबला माना जा रहा है, वहीं आर जे पी के प्रत्याशी मुनेश कुमार ने सभी राजनीतिक समीकरण बदल दिए हैं। इस समय जी जान से क्षेत्र की जनता के द्वारा पहुंचकर वोट मांग रहे हैं। इसी क्रम में उन्होंने विधानसभा क्षेत्र के कई गांव में डोर टू डोर जनसंपर्क किया।
आलम जी, मुंडा खेड़ा खुर्द गांव क्या, मैं तो जिस गांव में जा रहा हूं स्थानीय होने की वजह से मुझे इतना सम्मान मिल रहा है कि पूछो मत। मेरा मन बड़ा प्रसन्न है और लोग मेरे साथ दिलो जान से हैं। ऐसा नहीं कि जब मैं आ जाता हूं मेरे सामने मीठी मीठी बात करते, नहीं, उनका चेहरा बता रहा है कि वो बिल्कुल जो है इस बार अपने खादर क्षेत्र के मुनेश भाई को बनाएंगे और खुद अपनी खादर की सरकार बनाएंगे।
देहरादून में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव priyanka gandhi पर तंज कसा है। उन्होंने कहा कि priyanka gandhi कहती हैं कि लड़की हूं, लड़ सकती हूं, बढ़ सकती हूं, लेकिन वो कहीं से लड़ नहीं रही हैं, तो इस पर मैं क्या कहूं। बता दें कि आज देहरादून में priyanka gandhi ने कांग्रेस के चुनाव घोषणा पत्र को जारी किया और जनसभा को उन्होंने संबोधित कर जनता को कांग्रेस प्रत्याशियों के पक्ष में वोट की अपील की। आप भी सुनिए सी एम धामी का यह बयान।
प्रियंका जी कहती है मैं लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, बढ़ सकती हूँ, वो कहीं से लड़ तो रही नहीं, अब क्या कहूँ। प्रियंका जी कहती है मैं लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, बढ़ सकती हूँ, वो कहीं से लड़ तो रही नहीं, अब क्या कहूँ।
कांग्रेस पार्टी की ओर से राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव होने के क्रम में सभी प्रदेशों में प्रदेश प्रभारी नियुक्त किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में कालाढूंगी में कांग्रेस के प्रकाश जोशी को झारखंड का प्रदेश प्रभारी बनाया गया है। प्रकाश जोशी के कालाढूंगी आने पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया और झारखंड का प्रदेश प्रभारी बनाए जाने पर कार्यकर्ताओं ने उत्साह और खुशी की लहर। प्रकाश जोशी ने कहा कि इस साल सितंबर तक पार्टी के संगठन के चुनाव होने हैं। इसमें कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होना है। अध्यक्ष का चुनाव होने से पहले बूथ स्तर पर हमारा सदस्यता अभियान मार्च तक चलेगा।
इस वर्ष सितंबर तक पार्टी के संगठन के चुनाव होने हैं, जिसमें कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होगा। पर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होने से पहले बूथ स्तर पर जो हमारी सदस्यता अभियान चलेगा मार्च तक, और उसके बाद में फिर बूथ स्तर के चुनाव, फिर ब्लॉक स्तर के चुनाव, फिर जिला, फिर प्रदेश, और उसके बाद फिर वो राष्ट्रीय स्तर के चुनाव होंगे। और उन चुनावों के लिए हर प्रदेश में एक प्रभारी, जो चुनाव प्रभारी, उसकी नियुक्ति की गई। मुझे पार्टी ने आ, मुझे गर्व है कि पार्टी ने मुझे मौका दिया है झारखंड जैसे महत्वपूर्ण प्रदेश के अंदर चुनाव संचालन का।
Uttarakhand के विकासनगर विधानसभा में आजकल चुनावी गर्माहट चरम पर है। सभी दल अपने अपने नेता के पक्ष में मतदान करने के लिए जनता को लुभा रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने आज विकासनगर डाक पत्थर चौक के पास अपना कार्यालय खोला और कार्यालय का उद्घाटन किया। भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी मुन्ना सिंह चौहान की ओर से इसका उद्घाटन किया गया। विधि विधान के साथ कार्यालय का शुभारंभ रिबन काटकर विधायक मुन्ना सिंह चौहान की ओर से किया गया और कार्यालय में पार्टी की गतिविधियों की रूपरेखा को तैयार की जाएगी। रुड़की में टिकट न मिलने पर भाजपा से बागी होकर निर्दलीय चुनाव लड़ रहे रुड़की विधानसभा से प्रत्याशी नितिन शर्मा के कैंप कार्यालय का उद्घाटन हुआ। बता दें कि रुड़की निर्दलीय प्रत्याशी नितिन शर्मा की तरफ से कार्यालय का उद्घाटन किया गया। दरअसल नितिन शर्मा भाजपा के वरिष्ठ कार्यकर्ता माने जाते हैं। नितिन शर्मा ने भी भारतीय भाजपा पार्टी से अपनी टिकट की दावेदारी पेश की थी, लेकिन टिकट न होने पर नितिन शर्मा ने निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं कार्यालय के उद्घाटन के दौरान नितिन शर्मा ने सैकड़ों समर्थक मौजूद रहे।
देखिए, रुड़की की जनता ये चुनाव लड़ रही है और जब जनता चुनाव लड़ती है तो उसमें विजयी हासिल होती है। काफ़ी सालों से रुका हुआ है, दो तीन योजनाओं से रुका हुआ है, उन विकास कार्यों को हम लोग पूरा कराएंगे। कार्यकर्ताओं की लड़ाई है। कार्यकर्ता जो वास्तविकता में उस विचारधारा को आगे बढ़ाने का काम करता है, उस पार्टी के हर मान सम्मान के लिए आगे बढ़ता है और वो जब टिकट की दौड़ में आता है तो पूंजीवाद हावी हो जाता है। तो ये कार्यकर्ताओं की लड़ाई है और मुझे पूर्ण विश्वास है कार्यकर्ता इसमें जीतेगा। ये मैंने आपको अभी बताया कि ये लड़ाई जो है कार्यकर्ताओं की लड़ाई है और सभी कार्यकर्ता हम लोगों के साथ हैं।
कालाढूंगी में वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक नैनीताल पंकज भट्ट की ओर से नशे के विरुद्ध अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के तहत क्षेत्राधिकारी रामनगर बलजीत सिंह भाकुनी ने दिशा निर्देश की कार्रवाई की जा रही है। चेकिंग के दौरान एक तस्कर को गिरफ्तार किया गया है। पकड़े गए शातिर के पास कुल एक सौ बीस ग्राम स्मैक बरामद हुई है। क्षेत्राधिकारी बलजीत सिंह भाकुनी ने बताया कि स्थानीय पुलिस की तरफ से स्मैक के विरुद्ध लगातार अभियान चलाया जा रहा है। इसी के साथ सफलता हासिल करने वाली टीम को पुलिस ने इनाम भी दिया है।
हमारे द्वारा स्मैक के विरुद्ध एक अभियान चलाया जा रहा है, जिसके संबंध में हमारे द्वारा पता रसी सुराग रसी की गई है और स्रोतों से मालूम किया गया और आज हमें मालूम चला है कि कुलदीप नामक एक व्यक्ति स्मैक लेकर आ रहा है। उस सूचना पर उसको हमारे द्वारा पकड़ा गया, जिसके पास से एक सौ बीस ग्राम स्मैक मिली है और जो करीब साढ़े तीन चार लाख रुपए की कीमत की है और मूल रूप से ये बन्नाखेड़ा बांसपुर का रहने वाला है।
प्रदेश में इस समय चुनाव प्रचार जोरों पर है, तो वहीं प्रशासन कोरोना गाइडलाइन का पालन कराने पर दम भर रहा है। प्रशासन की लाख कोशिशों के बाद भी प्रत्याशी और उनके समर्थकों की ओर से खुलेआम सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। ऐसा ही कुछ सुल्तानपुर पट्टी में दिखाई दिया, जहां बसपा प्रत्याशी विजयपाल जाटव अपने समर्थकों के साथ चुनाव प्रचार करने पहुंचे थे। चुनाव प्रचार में जुटी भीड़ ने कोविड नियमों का उल्लंघन भी किया।
तो यह रही Uttarakhand की कुछ अहम खबरें। ऐसी और खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए prime TV.